गाइस मुझे पता नहीं आप में से कितनों ने मेरी प्राइम सेल जो आई थी अभी उस पे ओफर देखे थे बट एक कंपनी जो प्राइम सेल में पूरी तरीक से पागल हो चुकी थी वो थी क्यासियो उसने अपनी ये 150AW जो 1695 रुपे के आती है वो स्टॉक में नहीं रहती भाई साब 35% डिसकाउंट पे लगा के रखी थी उस पे 10% का कार्ड ओफर मिला के भाई हजार के नीचे के गड़ी थी कार्ड ओफर तक पता नहीं क्या क्या था पूरी तरीकी से पगला गए थे Casio वाले प्राइम सेल पे मैंने पोस्ट भी किया था आप इसे बहुत साई लोगों ने खरीदी भी है मैंने अपने विडियो में Casio की जो एक बहुत अच्छी ओफर हाइलाइट की थी वो थी इस पे the GAB001 this is the flagship model for Casio in the G-Shock range under 10,000 रुपीज अराउंड पे और आप सब जानते हैं मेरा प्यार for the GA2100 you all know it I love this watch मैं दो साल से this watch के बारे में गुणगान किये जा रहा हूं Casio ने बोला कि भाईया GA2100 तो है चल रही है अलग-अलग color और variant आते रहेंगे बट हम GAB001 लाँच करेंगे तो guys मैंने prime day sale पे I have put my money where my mouth is and I have bought the GAB001 आज इसे unbox करेंगे review करेंगे और देखेंगे कि क्या it is better than the GA2100 इसकी exactly कहानी और position क्या है Casio के portfolio में लेकिन घड़ी को unbox से review करें उसके पहले customer quick response check हम सबकी प्यारी हम सबकी चाहेती एक और घड़ी है जिसके बार मैं बोल-बोल के loud speaker बन चुका हूँ आप पूछते हो तो मैं बता देता हूँ तो guys इस तरीके से आता है टिपिकल G-Shock का box 11.95 के MRPA बट ये 20% discount पे मिली थी 10% card offer भी लगाये था guys मैंने तो मुझे अंडर 9K की पड़ी थी जिस प्राइज पर क्यासी योग मिलती है इस तरीके का आता है डब्बे के अंदर डब्बा और अंदर G-Shock का टिन का डब्बा ये बहुत सा काम नहीं है ताइम तो रिवील ला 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 guys this is it the GAB 001 in this amazing blue color way teal color way इसको jellyfish भी बोलते हैं मैं इसके बारे में बताऊंगा आपको मैंने ये color क्यों चूश किया तो guys this is it this is the GAB 001 the flagship model for Casio G-Shock in their most popular price segment which is around 10K इसके 4 variants आते है guys एक stealth black आता है एक red और grey आता है प्लस ये वाला jellyfish इसली कहते है क्यों कि एक jellyfish भी होती है हलकिसी translucent होती है that's why this and the grey black version is called the jellyfish variant guys review में आगे बढ़े उसके पहले time to quickly take a look at the specifications unfortunately मेरा vernier caliper गूम गया है मुझे मिलनी रहा है आपको सीधा पढ़के बता रहा हूँ a case diameter of 42.5 mm, lug to lug of 46 mm and a case thickness of 13.8 mm this is how it looks again the GA 2100 red Casio G-Shock हम सबकी सबसे चहीदी Casio G-Shock structurally ये घडिया काफी similar है a very unfair comparison guys I know but क्या करें this is how it looks again the HMT Pilot this is how it looks again हमारी मन पसंद चहे थी Benyaar, Rolex, Oyster Perpetual, Tiffany Blue, Humaz dial watch and this is how it looks against one of our other favorites the Seco SRPD 59K1 in this beautiful sunburst orange dial अब guys अगर इसके features की बात करें तो आप देख सकते हैं इसमें भी GA 2100 जैसे dual mode है analog hands है और इधर digital display window है ये है mode का button आप इस तरीके से mode दबाऊगे तो है world time, stop watch, timer, alarm clock और normal time पे चला जाता है और आप देख सकते हैं with every push of the button the sub dial is actually moving अब guys इसके features के बाद में बात करना बिना GA 2100 को context में रखे थोड़ा दूरा होगा fundamentally 3 key differences हैं इसमें cosmetically आप देख सकते हो GA 2100 इस तरीके से काफी plain vibes में आता है ये वाली जो है पुड़ी अतरंगीर type के थोड़ी शोशा वाली funky वाली हिसाब किताब देने की कोशिश किये that's number one number two ये जो sub dial है GA 2100 का sub dial guys denote करता है day को तो Sunday to Saturday तक के इसमें sub dial move करता है जिसको Casio ने अपने GA 2100 के tough solar variant में जो yellow वाला में ने review किया था which for me is the best iteration of the GA 2100 उसमें उनने हर mode के साथ sub dial को change कर ना बना दिया था इसमें guys जो markers है उनमें कोई भी luminosity नहीं है तो आप देख सकते हो GA 2100 में luminous markers है भले कम हैं बट at least हैं thirdly आप देख सकते हैं कि GA 2100 के जो straps हैं ये quick removal straps होते हैं and modularity and customizability is a very big haul mark of GA 2100 इसमें वो चीज नहीं है entire strap is made in one piece along with the case cover also GA 2100 में जो एक हमेशा मुझे complaint रही थी वो इसके buttons ना काफी finicky हैं घुसे हूएं अंदर जाते हैं ये इन्होंने इस वाली B001 में change कर दिया है इसके buttons आप देख सकते हो अच्छे मोटे ताजे juicy buttons हैं मतलब दवा के खेलने में मजा ही आ जाता इसमें एक और चीज है आप सारे buttons देखोगे similar है black coating के साथ है जो light वाला button है to make it easy for you to differentiate and feel it in the dark light वाले button को इने हलका सा groovy बना के दिया आप देख सकते हो ये इसकी light feature है बहुत light है but I hope you can make it out अंधेरे में काफी अच्छी visible है luminosity नहीं मारकर में वह एक बात है and GA-2100 की भी light तो काफी legendary है लेकिन इन दोनों में जो key feature difference है वो है that the GA-B001 comes with Bluetooth and इसमें Bluetooth connectivity works exactly in the same manner जैसा मैंने आपको अपनी GA-2100 tough solar Bluetooth variant में बताया था आप से connect करो connect हो जाती है 30 seconds के अंदर Casio का आया पाता है मैं दोबारा नहीं करूँगा guys काफी boring लगता है मुझे वो connecting वाला process दिखाना again जिसको Bluetooth के बारे में in-depth जानना है हमने GA-2100 Bluetooth के उपर बहुत detail में connectivity के उपर हिसाब किताब किया था look wise अगर मैं बात करूँ मुझे GA-2100 रेड बहुत पसंद है लेकिन इसका जो ये वाला वेरियंट है तर्कोइस ब्लू वाला जैली फिश वेरियंट ये मेरा ना दिल जीत रहा है इसे हाथ में पहन के देखते हो वोडिक देते हैं कि is it worth buying or not so guys this is it this is the GA-B-001 जैली फिश on my wrist और आप इस तरीके से देख सकते हैं वेर सुपर कॉम्पाक्ट, सुपर कमफुटेबल, सुपर लाइट वेरियंट एक्जाक्टी लाइट लेकिन गाइस वेर इस वाच लोग्स दो इस तरीके से ग्रेडियंट लोग है जो जैली फिश तरीके का इसमें effect आ रहा है, the color the wearability, this watch is a must buy, especially at the price which you are getting, यह 12,000 की आती है 20 टका discount है, 10 टका card discount लगा लो, Prime Day का जो offer है वो continue हो रहा है, अभी भी आप देख सकते हो now, इस price point पे गया है तो GA2100 के बराबर की price है क्योंकि GA2100 की जो MRP है, वो इस घड़ी का current selling price है, अगर आपको GA2100 अच्छी लगे, तो आप उस तरीके का लोग prefer करते हो, तो आप वो ले लो लेकिन अगर आप थोड़ा different घड़ी चाहते हो with the same goodness of GA2100 तो GAB001 can be your pick, especially in this color way, तो guys this was the GAB001 jellyfish blue variant, the recent launch by Casio, which is their flagship G-Shock for 2023, video अच्छी लगी तो लाइक करना, नहीं अच्छी लगी भाई, कोई दिक्कत नहीं है, दो बाड़ इस लाइक करना, चैनल सब्स्राइब कर जब तक नहीं किया है, बहुत वीडियो आच चुकी बहुत आने वाली है, and guys, जैसे Prime Day Sale पे भी मैंने बात की थी और मैं हम है, जो आप एक बार पहनोगे, वो जिन्देगी भर आपके साथ चलेगी, बिलकुल टिकी रहेगी, आपके साथ जितने आप टेके, उतनी वो टिकी रहेगी, ची वाचेश कीजिए, क्लासिक टाइमलेस पीसे में इंवेस्ट कीजिए, लेकिन स्मार्ट वाच से कच्रों से दूर रही है, थाइम्स वाचेश कीजिए, टेक केर, तिल दे नेक्स टाइम, स्टे सिफ.